JABALPUR के आधारताल थानांतर्गत आधारताल तालाब के पास 1 जुलाई की सुबह कचरे के ढेर में मिली महज एक दिन की बच्ची को पुलिस ने तत्काल एल्गिन अस्पताल में भर्ती कराया था, जहां बच्ची के शरीर में चींटियां लग गई थी। फिलहाल बच्ची का उपचार जारी है। एसपी सिद्धार्थ बहुगुणा द्वारा एल्गिन अस्पताल में पहुंचकर बच्ची के लिए कपड़े एवं खिलौने ले जाकर अस्पताल में भेंट किए गए। साथ ही एसपी सिद्धार्थ बहुगुणा ने बच्ची का नामकरण भी किया। बहरहाल बच्ची एल्गिन अस्पताल की देखरेख में बिल्कुल स्वस्थ है। संयुक्त संचालक स्वास्थ्य विभाग के संजय मिश्रा ने बताया कि आधारतल थाना पुलिस द्वारा एक दिन की बच्ची को लाकर एल्गिन अस्पताल में भर्ती कराया गया था।
1 जुलाई को दोपहर में आधारताल पुलिस के द्वारा एक जो बच्ची है जो उस समय आई थी, जब तो ऐसा देखकर परीक्षण से लगा कि वो 24 घंटे के भीतर ही उसकी पैदा हुई है वो, क्योंकि जो उसका नरा जिस जगह लगा होता नाभि पर, वहाँ ब्लड भी था। और बड़ी ख़राब बात ये थी कि उसके वहाँ पर मक्खियों के अंडे और लार्वा भी पाए गए। तो वो बच्ची, बाकी उसको कोई भी समस्या नहीं है, बच्ची बिल्कुल ठीक है और अब 3 दिन की हो चुकी है वो, डॉक्टर पूरा ध्यान रख रहे हैं उसको। और जब से वो बच्ची की खबर शहर में लगी है तो मेरे पास ही करीब करीब 20 के आसपास फ़ोन आ चुके हैं। हमारी जो डॉक्टर्स हैं SNCU में, उनके पास 10-15 फ़ोन आ चुके हैं। कुछ लोग व्यक्तिगत रूप से वहाँ पहुँचे कि लोगों को ये अंदाज़ नहीं है कि ये बच्चे ऐसे गोद नहीं दिए जाते, ये मातृछाया भेजे जाते हैं। वहाँ पर एक वेटिंग लिस्ट है, जिन्होंने अपना रजिस्ट्रेशन कराया है उसी आधार पे ये बच्चे दिए जाते हैं। तो अस्पताल से संपर्क करने से कोई लाभ नहीं होगा। इसके अलावा ये हमारे जो प्रशासनिक अधिकारियों का बहुत अच्छी सोच है कि कल एसपी साहब अस्पताल आए थे, उन्होंने उस बच्चे के लिए कपड़े, खिलौने, झूला आदि दिया है और ये भी कहा है कि हम उसके आगे भी जिस चीज़ की आवश्यकता पड़ेगी उसमें भरपूर योगदान देंगे। ये बहुत अच्छा प्रयास है हमारे अधिकारियों का। और इसके अलावा जो बच्ची है उसको 4-5 दिन रखा जाएगा एल्गिन में, वो बिल्कुल ठीक है। दूसरी माताओं से दूध लेकर उस बच्ची को, और बड़ी अच्छी चीज़ है देखिए हमारे समाज में कि जो हमारे यहाँ प्रसूति महिलाएं भर्ती हैं वो बहुत सहर्ष उसको दूध देने के लिए तैयार हो जाती हैं। कुछ माओ ने तो ये तक बोला कि हम अपनी छाती से लगाकर ही उसे स्तनपान कराने के लिए भी तैयार हैं, लेकिन संक्रमण से बचाने के लिए हम लोग कटोरी वगैरह में दूध एकत्रित करके वहाँ की सिस्टर उसको काम कर रही हैं। हड़ताल होने के बाद भी हमारे यहाँ कुछ सिस्टर्स ऐसी हैं जो लगातार काम कर रही हैं।